नवश्कार में दिक्षा सिंग बोल्सकाई में आपका स्वागत है। यदि आपको याद हो तो हमेशा हमारे पैरेंट्स हमें बच्पन में ये चेतामनी देते थे कि चुइंगम को निगलना मत या पेट में चिपक कर रह जाएगी। चुइंगम में विभने प्रकार के अलिमेंट होते हैं जो हमारी सेहत के लिए हानिकारक होते हैं। चुइंगम में वसा, मूम, रेजिन, इलास्टोमर, पायसिकारी और अन्ह तरह के अलिमेंट होते हैं जो पेट के विकार पैदा कर सकते हैं। शरीर च्विंगम को पचा नहीं सखता है क्योंकि ये काफी लचीली और चिप-चिपी होती है ऐसा मानचाता है कि पेट की परत में अगर ये रह जाएगी तो आंत में रुकावट पैदा करेगी इसकी बास्तविक्त ये है कि हमारा शरीर च्विंगम को पचा नहीं सकता है चुइंगम ब्लॉकेज भी पैता कर सकती है आतों में चुइंगम ब्लॉकेज भी पैता कर सकती है लेकिन यह बहुत ही कम मामलों में होता है यदि कोई व्यक्ति बड़ी मात्रा में चुइंगम निकल जाता है तो उसे कब्ज की समस्या भी हो सकती है इसके अलावा चुइंगम निकलने से पेट में दर्थ उल्टी की समस्या का सामना भी करना पड़ सकता है। चुइंगम अगर आपके शरीर में ज्यादा समय तक रहे तो ऐसी परिस्तिती में डॉक्टर से परामर्श लें। यदि चुइंगम जल्दी से बाहर नहीं निकलती तो ब्लेट प्रेशर भी बढ़ सकता है। चुइंगम काफी देर तक पेट में रहती है तो ऐसे जी मशलाना और उल्टी जैसे दिक्कते होती हैं। इसके लावा खुजली और रेश्यस की समस्या भी हो सकती है।